आप लोग इन्हें पत्रकार कहिए या फिर अभिनेता कहिए या फिर एंकर कहिए। आप लोग देखेंगे कि ये राष्ट्रीय चैनल हो या फिर अंतर्राष्ट्रीय चैनल हो या कई मूवियों में एक काम भी कर चुके हैं। इनका नाम है दिबांग और मुझे लगता है कि इनके इंटरव्यू आप लोगों ने देखे भी होंगे, सुने भी होंगे। ये जब कई राजनेताओं के इंटरव्यू लेते हैं तब आपने देखा होगा कि जो राजनेता इंटरव्यू दे रहे होते हैं वो इन पर गुस्सा भी करने लगते हैं, चिल्लाने भी लगते हैं। और अगर आप लोग सर्च करेंगे तो आप लोगों को इनके कई इंटरव्यू देखने को भी मिल जाएंगे। तो आज हम लोग क्या करेंगे कि दिबांग के बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेंगे। वैसे आपको बता दूं कि पत्रकारों के बारे में कम ही जानकारी आप लोगों को देखने को मिलेगी, गूगल पर कहीं आप लोग सर्च करते हैं। अगर ये लोग अपनी आत्मकथा लिखते हैं तभी इनके बारे में सभी सही जानकारी मिल पाती है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि पत्रकार अपने निजी जीवन को सभी के सामने उजागर नहीं करते हैं। क्योंकि हमारे देश में आप जानते हैं कि कई पत्रकार, आप सभी जानते हैं कि क्या स्थिति होती है अगर वो पत्रकार सच लिखते हैं या नेता का इंटरव्यू अगर उसके हिसाब से नहीं करते हैं, अपना पत्रकारिता का धर्म निभाते हुए करते हैं, तो नेता उन्हें अपना दुश्मन समझने लगते हैं। उन्हें वो उनके परिवार को आप सोचिए कि कई समस्याओं में डाल देते हैं। कई पत्रकारों को आप देख रहे हैं कि जेल में भी डाल दिया जाता है नेताओं के द्वारा। तो इसलिए नेता अपना पारिवारिक जीवन जो भी रहता है, निजी जीवन, उसे छुपा के ही रखते हैं। आपको स्क्रीन पर दिखाई भी दे रहे हैं दिबांग साहब, ये हैं आपके दिबांग। अगर हम लोग इनके बारे में बात करें तो इनका नाम है दिबांग। क्या नाम है? दिबांग। और इनकी जन्मतिथि हमने देखा है कि कई जगह मैंने सर्च करके भी देखा हुआ है, लेकिन 1971 में इनका जन्म होता है। और 1971 एक बात के लिए और फेमस है। आप सभी जानते हैं कि भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध हुआ था और आप देखेंगे कि पाकिस्तान के हम लोगों ने दो टुकड़े कर दिए थे। और इस समय आप देखेंगे कि इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री हुआ करती थी और 1971 में ही बांग्लादेश उभर के आया हुआ था। और दिबांग की अगर हम लोग जन्म स्थान की बात करें तो अरुणाचल प्रदेश में इनका जन्म हुआ था। और अरुणाचल प्रदेश आपको मालूम होना चाहिए कि इसकी राजधानी ईटानगर है। और आप सभी को मालूम होना चाहिए कि ये अरुणाचल प्रदेश वही प्रदेश है जिसे चाइना अपना बताता रहता है। और इसकी सीमा की बात करें तो म्यांमार से भी लगती है, भूटान से भी लगती है। और आप देखेंगे ऊपर चाइना आप लोगों को देखने को मिलेगा। और यहीं अगर हम लोग इसके राज्य की बात करें, राज्यों से सीमा, तो आप देखेंगे असम से, और इसकी सीमा आप देखेंगे नागालैंड से लगती है। तो ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए।
और अगर हम लोग इनकी शिक्षा की बात करें तो दिल्ली विश्वविद्यालय से इन्होंने अपनी शिक्षा पूरी की हुई है। और उसके बाद अगर आप देखें तो आप सभी जानते हैं पत्रकार हैं, समाचार एंकर भी हैं और अभिनेता भी हैं, क्योंकि आपको मालूम होना चाहिए मूवियों में अब फिल्मों में काम भी कर चुके हैं। इनके करियर के बारे में बात करें तो दिबांग ने the Sunday times के लिए एक संवाददाता के रूप में अपना करियर शुरू किया हुआ था। और उसके बाद आप देखेंगे कि वे the Illustrated Weekly of India में चले गए और कुछ समय के बाद आपको देखने को मिलेगा कि टीवी न्यूज से जुड़ जाते हैं और उन्होंने आज तक के साथ काम करना शुरू करते हैं। आज तक आप लोग चैनल देखते हैं ना, और आज तक ने उन्हें इंडस्ट्री में काफी अनुभव हासिल करने में मदद की और उनका भविष्य इसी में तय हुआ आज तक चैनल में। बाद के वर्षों में आप देखेंगे दिबांग ने आज तक से इस्तीफा दे दिया था। उसके बाद वो एनडीटीवी में चले जाते हैं और एनडीटीवी के बारे में आप लोग सुनते भी रहते होंगे और रवीश कुमार को काफी आप लोग पसंद भी करते होंगे। दिबांग चैनल के कार्यकारी संपादक के रूप में काम करते हैं एनडीटीवी में और वे चैनल के लॉन्चिंग फ्रेश भी थे। और एनडीटीवी के साथ अपने कार्यकाल के दौरान उन्होंने मुकाबला नामक एक डिबेट शो की मेजबानी भी की और इस शो में ने भारतीय दर्शकों के बीच काफी लोकप्रियता भी हासिल की हुई थी। और आपको बता दूं कि 2006 में इंडियन टेलीविजन एकेडमी अवार्ड से भी इन्हें सम्मानित किया गया था। अब आप देखेंगे कोई अगर आप इस तरह का कोई काम करते हैं तो आप लोगों को पुरस्कार मिलना स्वाभाविक सी बात होती है। फिर आप देखेंगे दिबांग एबीपी न्यूज से जुड़ जाते हैं और भारतीय टीवी में उनकी यात्रा काफी सही रही है। दिबांग का करियर केवल समाचार चैनलों तक ही सीमित नहीं रहा, उन्होंने कुछ फिल्मों में भी काम किया हुआ है, मूवियों में भी कुछ काम किया हुआ है। एक मूवी आप लोगों ने देखी होगी मद्रास कैफे, और इसमें काम किया हुआ है जहां वो पूर्व रॉ एजेंट की भूमिका निभाते हैं। और अगर नहीं देखी तो आप लोग सर्च करिएगा, आप लोगों को मिल भी जाएगी। और ये फिल्म 2013 में रिलीज हुई थी और 2016 में दिबांग को पिंक में काम करने का भी मौका मिला था, पिंक मूवी में। और यह फिल्म काफी लोकप्रिय भी हुई थी और जिसमें एक गंभीर सामाजिक मुद्दे को संबोधित किया गया था। और जैसा कि आप सभी को बताया कि इन्होंने कई अंतर्राष्ट्रीय चैनलों में भी काम किया हुआ है। इन्होंने इटालो स्पेनिली द्वारा निर्देशित एक इतालवी फिल्म में भी अभिनय किया था और उन्होंने ऑस्ट्रेलिया की SBS और ABC, Japan के NHK और RAI सहित कई विदेशी टेलीविजन नेटवर्क के लिए भी काम किया हुआ है। तो ये दिबांग के बारे में कुछ मुझे लगता है कि जानकारी है। और फिर से कह रहा हूं कि किसी व्यक्ति के बारे में, खासकर के पत्रकार के बारे में या इस तरह के बारे में जिसके जो अपनी पर्सनल लाइफ को सभी के सामने नहीं रख सकता है, उसके बारे में गूगल हो फिर या किताबों में कम ही जानकारी देखने को मिलेगी। या तो वो व्यक्ति ऐसा करे कि एंड में आप सभी जानते हैं कि अपनी अपनी बायोग्राफी या जीवनी, आत्मकथा लिखते हैं, वो एक तरह से सभी पब्लिक प्लेस में लाते हैं, तो उससे भी पता चल सकता है। अभी तक मैंने कई जगह गूगल पर सर्च किया, लेकिन दिबांग के बारे में इतनी ही जानकारी मिल पाई है। और इनका जन्म अरुणाचल प्रदेश में हुआ था। और वैसे हम लोग पत्रकारों के बारे में बात कर रहे हैं अपने देश की, तो मुझे लगा कुछ ही जितनी जानकारी मिली है उतनी ही बात कर लेनी चाहिए। फिलहाल हम तो ये सीरीज आप लोग चलाते रहेंगे। हम लोग अगर आप लोग भी किसी पत्रकार का नाम जानते हैं और उसके बारे में जानने की दिलचस्पी रखते हैं तो उसका नाम बताइएगा, उसके बारे में भी हम लोग कोशिश करेंगे कि जितनी भी जानकारी हमारे सामने आए आपके सामने भी वो उपलब्ध कराते रहेंगे। ठीक है।